Hey friend, welcome back to my YouTube channel Mr. Dkay. And आज हम जो शेयर के बारे में बात करेंगे वो है इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड। जी हाँ, ये जिसे हम IOC के नाम से भी जानते हैं। आज हम बात करेंगे इसे क्वार्टर फोर रिजल्ट को लेकर। इसने जो अपना क्वार्टर फोर रिजल्ट क्लियर कर दिया है, तो आइए आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते मैं सीधे आपको इसका क्वार्टर फोर रिजल्ट दिखा देता हूँ। अगर मैं बात करूँ इसके डिविडेंड की, तो आप देखोगे इसने जो डिविडेंड अनाउंस किया है वो क्या है और जो इसने बोनस दिया है वो क्या है। तो आप देखो इसने जो बोनस अनाउंसमेंट किया है वो वन रेशो टू में। जी हाँ, अगर आपके पास इसका एक शेयर है तो आपको उसके बदले में दो शेयर मिलेंगे अतिरिक्त, एक शेयर के ऊपर दो शेयर। अब मैं बात करता हूँ इसके डिविडेंड की, तो इसने क्या डिविडेंड अनाउंस किया है। आप देखोगे इसने जो डिविडेंड अनाउंस किया है वो तीन रुपये पर इक्विटी शेयर से किया है। अब मैं बात करता हूँ इसके क्वार्टर फोर रिजल्ट को। इसका जो क्वार्टर फोर रिजल्ट है वो कैसा है, तो आइए आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते मैं सीधे आपको इसका क्वार्टर फोर रिजल्ट दिखा देता हूँ। तो हम बात करेंगे इसके कंसोलिडेटेड रिजल्ट के बारे में। तो आप देखो तो टोटल वैल्यू दी गई है इन रुपीज़ करोड़ में दे रखी है। अगर बात करूँ मैं इसके टोटल इनकम या टोटल रिवेन्यू की, तो अब की बार जो इसका टोटल इनकम रहा है वो आप देखोगे दो लाख नौ हज़ार छः सौ उनतीस करोड़ का। जी हाँ, दो लाख नौ हज़ार छः सौ उनतीस करोड़ का। प्रीवियस क्वार्टर में आप देखोगे दो लाख पाँच सौ अठारह करोड़ का हमें जो है रिवेन्यू देखने को मिला। तो प्रीवियस क्वार्टर से अब की बार हमें जो है इसके अंदर ज़बरदस्त रिवेन्यू देखने को मिला है। अगर प्रीवियस मार्च क्वार्टर की मैं बात करूँ तो वहाँ पर आप देखोगे एक लाख छः हज़ार छः सौ सॉरी एक लाख छियासठ हज़ार चार सौ सैंतालीस करोड़ का हमें जो है रिवेन्यू देखने को मिला था। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी जंप और वाई ऑन वाई भी हमें जो इसके रिवेन्यू में ज़बरदस्त जंप देखने को मिला है। अब हम बात करते हैं इसके टोटल एक्सपेंसेस की, यानी टोटल खर्चों की। तो आप देखोगे अब की बार जो इसके एक्सपेंसेस रहे वो है एक लाख निन्यानवे हज़ार आठ सौ चौहत्तर करोड़। प्रीवियस क्वार्टर में आप देखोगे एक लाख बानवे हज़ार आठ सौ बत्तीस करोड़। तो प्रीवियस क्वार्टर से अब की बार हमें जो इसके एक्सपेंसेस में भी जंप देखने को मिला है। तो आप देखोगे अब की बार जो इसका रिवेन्यू है वो इसके एक्सपेंस से ज़्यादा है, तो इसका मतलब कंपनी को अच्छा प्रॉफिट हुआ है। कितना प्रॉफिट हुआ है वो भी आप देख सकते हो। तो आप देखोगे net profit for the period, तो अब की बार जो इसका प्रॉफिट बचा है वो आप देख सकते हो सात हज़ार नवासी करोड़ का। जी हाँ, सात हज़ार नवासी करोड़ का। प्रीवियस क्वार्टर में आप देखोगे छः हज़ार दो सौ इकसठ करोड़ का। और प्रीवियस मार्च क्वार्टर की अगर मैं बात करूँ तो वहाँ पर आप देखोगे नौ हज़ार एक सौ चवालीस करोड़ का। तो प्रीवियस क्वार्टर से तो अच्छा जंप देखने को मिला है प्रॉफिट में, लेकिन प्रीवियस मार्च क्वार्टर की अगर मैं बात करूँ तो वहाँ से आप देखोगे हमें जो है ना कम प्रॉफिट देखने को मिला है, अप्रोक्सीमेट दो हज़ार करोड़ का कम प्रॉफिट। तो आप देखोगे अब की बार जो इसका ईपीएस है वो कैसा है, तो अब की बार जो इसका ईपीएस रहा है वो सात रुपये चौबीस पैसे। प्रीवियस क्वार्टर में आप देखोगे छः रुपये उनहत्तर पैसे। और प्रीवियस मार्च क्वार्टर की अगर मैं बात करूँ, सॉरी अगर मैं प्रीवियस मार्च क्वार्टर की बात करूँ तो वहाँ पर आप देखोगे नौ रुपये तिरासी पैसे। तो आप देखोगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर हमें जो है ईपीएस में जंप देखने को मिला है और वाई ऑन वाई बेसिस पे हमें जो इसके ईपीएस में गिरावट देखने को मिली है। तो आप देखोगे इसका जो क्वार्टर फोर रिजल्ट है बहुत अच्छा है, कंपनी को जो है बहुत अच्छा प्रॉफिट हुआ है प्रीवियस क्वार्टर से कम, लेकिन सॉरी प्रीवियस क्वार्टर से ज़्यादा, लेकिन प्रीवियस मार्च क्वार्टर से कम प्रॉफिट देखने को मिला है। तो आने वाले टाइम में हमें जो है इसका शेयर प्राइस में अच्छी तेजी देखने को मिल सकती है। अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना। And thank you for watching the video.